कि भारती जनतापाटी को व्यापक जन समर्थन प्राप्त नहीं है, काउ बेल्ट I don't know where काउ बेल्ट है, काउ बेल्ट का समर्थन जो काउ बेल्ट जिससे खा जाता है उसको इस तरह से सदन में उल्लखित करना किस क्षेत्र की आप बात कर रहे हैं? हर्याना में, हम हर्याना में जीते हैं हमने करनाटक में समर्थन प्राप्त किया है और ये ठीक है कि केरल में और तामिल नाडू में हम उतने शक्तिशाली नहीं हैं मगर हमारा संगठन है पश्रिम बंगाल में भी हमें अगर आप बोट की बात करते हैं तो फिर दस परसंट बोट की बात करिये एक इस सदन में एक एक जख्तिशी की पार्टी है एक एक जख्तिशी की पार्टी और वो हमारे साथ हमारे खिलाब जमगट करके और हमें हटाने का प्रयास कर रहे हैं उन्हें प्रयास करने का पूरा धिकार है मगर है वो एक एक व्यक्ति की पार्टी एकला चलो रहे और चलो एकला अपने चुनाओ क्षेटर से और दिल्ली में आकर हो जाओ इखटे रहे किसलिए इखटे हो जाओ देश के भले के लिए वागत है हम भी अपने घंक से देश की सेवा कर रहे हैं और अगर हम देश वक्त न होते और अगर हम निस्वार्ट भाव से राजनीत में अपना इस्थान बनाने का प्रयास न करते और हमारे इन प्रयासों के पीसे 40 साल की साधना है यह कोई आकस्मिक जनादेश नहीं है यह कोई चमचकार नहीं हुआ है हमने मैंनत की है हम लोगों में गए हैं हमने संगर्श किया है पार्टी 300 पैसर दिन चलने वाली पार्टी है यह कोई चुनाओ में कुकर मुक्चे की तरह से और आज हमें आज हमें अकारन कड़करे में हुआ किया जा रहा है क्योंकि हम थोड़ी से थोड़ी ज़्यादा सीटे नहीं लिख सेके हैं, मानते हमारी कमजोरी है हमें बहुमत मिलना चाहिए राश्ट पती ने हमें आउसर दिया, हमने उसका लाब उठाने की कोशिश किया हमें सफलता नहीं मिली, वो अलग बात है लेकिन हम फिर भी सदन में सबसे बड़े विरोधी दल के रूप में बैठेंगे और आपको हमारा सहयोग लेकर सदन चलाना पड़ेगा इस आपको मत भूले मगर सदन चलाने में और ठीक तरह से चलाने में हम आपको पूरा सही योग देंगे या आपको आश्वासन देना चाहते हैं मगर सरकार आप कैसी बनाएंगे वो सरकार किस कारिकम पर बनेगी वो सरकार कैसी चलेगी मैं नहीं जाना लेकिन जहां तक जलितों का सवाल है के टोटल मेंबर्स हैं 77 और उनमें से 29 मेंबर्स बीजेपी किसे नहीं गएंगे CPIM के 5 मेंबर हैं CPI एक मेंबर है कॉंग्रेस 15 मेंबर है जनतादर 7 मेंबर है और सबसेदाद हमारे मेंबर है सब्सक्राइब किसे नहीं जनतादर नहीं है हमें लोगों का व्यापक समर्चन प्राप्त नहीं अगर आप हमें हमें हमारे हमें छोड़कर सत्ता बनाना चाहते हैं और आप समझते हैं कि वो सरकार टिकाऊ होगी मुझे तो उसके टिकने के लक्षण नहीं जिकाई दे पहले तो पहले तो उसका जन्म लेना कठेने जन्म लेने के बाद जीवित रेना कठेने और ये सरकार अंतर विरोधों में घिरी हुई कोडिनेटिंग कमेटी बनाना पड़ेगी फ्लोर पर भी हम लोग कोडिनेशन करते हैं उसके मिला तो सदन नहीं चलता है आप सारा देश चलाना चाहते हैं बड़ी अच्छी बात है हमारी शुमकान नायाक के साथ है हम अपने देश के देश की सेवा के कारे में जुटे रहेंगे हम संच्छा बलके सामने सर चुकाते हैं और आपको विश्वास दिलाते हैं कि जो कारे हम अपने हाथ में लिया है वो जब तक राष्ट की उजश पूरा नहीं कर लेगे तब तक विश्राम से नहीं बैठेंगे तब तक आराम से नहीं बैठेंगे मैं अपना चाथ पत्र राष्ट पती महोदय को देने जा रहा हूँ